Hello friend, Hira's kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाऊंगी idli dosa batter. कैसे आप भी इजीली घर पे idli dosa batter बना सकते हो। हमें बहुत बड़ा झंझट लगता है idli dosa batter, लेकिन ये रेसिपी मैं बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी। चलिए तो रेसिपी देखते हैं। कितना अच्छा फर्मेंट हुआ है देखिए। चावल ले लिया हमने एक कटोरी, आधा कटोरी urad dal, वन फोर्थ कटोरी chana dal. और इसमें बासमती चावल का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। डेली वेयर वाले जो चावल घर पे होता है उसी का यूज़ कीजिए, और नहीं तो दुकान पे जाके बोल सकते हो इडली डोसा के लिए जो चावल वो दे देंगे। अच्छे से सब चीज़ों को मिला लेंगे और इसमें हाफ चम्मच हम methi dana ऐड करेंगे। methi dana बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसको फर्मेंटेशन में मदद करते हैं methi dana. अच्छे से धुल लेंगे, जब तक इसका गंदा पानी निकल ना जाए तब तक धुलते रहिए, चार पांच बार धुलते रहिए आप। और चना दाल ज़रूर देना है। चना दाल जो है डोसा में बहुत अच्छा कलर लाता है। कम से कम इसको भिगो के हम पाँच घंटे के लिए छोड़ देंगे। मेरे वीडियो आपको कैसा लगता है ज़रूर बताइए कमेंट करके, और जो नए दोस्त हैं ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए पाँच घंटे बाद रिटर्न आते हैं। देखिए कितना अच्छा फूल गया है, डबल हो गया फूल के। अभी हम इसको पीस लेंगे और पीसते टाइम कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे कि इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। अगर ज़रूरत पड़ रहा है आपको पानी की तो यहाँ से दाल चावल भिगो हुआ जो पानी है वही पानी आपको यूज़ करना है। और मिक्सी को एक साथ पूरा नहीं घुमाना है, थोड़ा बंद चालू बंद चालू करके घुमाना है। और बैटर को ज़्यादा स्मूथ नहीं पेस्ट करना है, थोड़ा दरदरा रखना है तो डोसा ज़्यादा क्रिस्पी होगा। अगर आपका एक बैच ज़्यादा स्मूथ हो गया तो दूसरे बैच आप थोड़ा ज़्यादा दरदरा कर सकते हो, फिर साथ में मिला दीजिए सब, ऐसे भी मैनेज हो सकता है आपका। मैंने सब पेस्ट कर लिया, अभी अच्छे से मिला लूँगी। अभी मिला के इसको आठ घंटे के लिए मैं छोड़ दूंगी, क्योंकि अभी गर्मी का टाइम है, सात आठ घंटे में अच्छे से फर्मेंटेशन हो जाते हैं। लेकिन सर्दी का अगर टाइम हो तो कम से कम इसको दस से बारह घंटा लग जाते हैं। देखिए कितना अच्छा फूल गया है, चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। और एक ही बैटर से आप दो रेसिपी बना सकते हो, इडली डोसा। अभी अभी यहाँ से मैं आधा निकाल के रख दूंगी इडली बनाने के लिए, और जो आधा रहेगा उससे मैं डोसा बनाऊंगी।
अभी इतना गाढ़ा तो डोसा के लिए नहीं चाहिए। अभी इसमें नमक ऐड करूँगी और इसमें पानी ऐड करूँगी। पानी डाल के थोड़ा पतला पतला हम कर लेंगे, जितना डोसा के लिए ज़रूरत है वैसे एक बैटर बना लेंगे। थोड़ा और पानी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है। तो रेडी हो गया हमारा dosa batter. आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्ते।